नमस्कार, मैं रश्मि मिश्रा स्वागत करती हूँ आप सभी का साहित्य ज्योति में। आज के इस वीडियो में हम लोग सूरदास जी द्वारा रचित सूर के पद को पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम सूरदास जी के जीवन परिचय को देखते हैं। तो देखिए, सूरदास जी भक्ति काल के कृष्ण भक्ति काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं। तो बच्चों, यदि आपको याद हो कि हिंदी साहित्य के इतिहास को हम लोग चार भागों में बांट सकते हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। इसमें से हम भक्ति काल को दो भागों में बांटते हैं, सगुण भक्ति काव्य धारा और निर्गुण भक्ति काव्य धारा। इस सगुण भक्ति काव्य धारा में भी दो भाग हैं, एक राम भक्ति शाखा, दूसरा कृष्ण भक्ति शाखा। तो आपको पता होगा कि राम भक्ति शाखा के जो प्रमुख कवि हैं वो हैं तुलसीदास जी। उसी तरीके से भक्ति काल के ही जो कृष्ण भक्ति काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं वो है सूरदास। ठीक है, तो इसे याद रखिएगा। इनका जन्म चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में रुनुक्ता नामक ग्राम मथुरा में हुआ था। ठीक है, तो इसमें आपको ज्यादातर ये याद रखने वाली बात है कि इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था। ठीक है, मथुरा में हुआ था। आइए हम ये समझने का प्रयास करते हैं कि ये किस तरह की कविता लिखते हैं। तो यदि आप देखें तो इन्होंने कृष्ण की बाल लीलाओं एवं प्रेम लीलाओं का बड़ा ही मनोरम वर्णन किया है। ये पुष्टि मार्ग के संस्थापक स्वामी वल्लभाचार्य के शिष्य थे, यानी कि सूरदास जी के गुरु का क्या नाम था? वल्लभाचार्य। और वल्लभाचार्य जी किस मार्ग के संस्थापक थे? पुष्टि मार्ग के। ठीक है, इसे आप याद रखिएगा, कई बार यह प्रश्न पूछ दिया जाता है कि सूरदास जी के गुरु का क्या नाम है। तो सूरदास जी के गुरु का नाम वल्लभाचार्य है और उन्होंने किस मार्ग की स्थापना की थी? वल्लभाचार्य जी ने किस मार्ग की स्थापना की थी? पुष्टि मार्ग की। ठीक है, तो इनके पदों का जो संकलन है, हमें सूरदास जी के पदों का जो संकलन है वो कहाँ देखने को मिलता है? सूर सागर नामक ग्रंथ में। ठीक है, इनकी अन्य जो रचनाएं हैं वो हमें सुर सारावली एवं साहित्य लहरी में देखने को मिलती है। और इनका जो निधन है, यानी इनकी जो मृत्यु है, वह पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। और इनकी जो कविताएं हैं, उनकी जो भाषा है वह है ब्रजभाषा। यानी कि सूरदास जी अपनी कविताएं किस भाषा में लिखते हैं? ब्रजभाषा में। ये याद रखिएगा, आप जो कविताएं अभी पढ़ने जा रहे हैं वो भी ब्रजभाषा में ही है। ठीक, आइए अब इस पाठ में आए जो पद हैं हम उन्हें देखते हैं। तो सर्वप्रथम जो पहला पद है हमारा, अब के राख लेहूं भगवान, इसे हम देखते हैं। ठीक है, अब के राख लेहूं भगवान, हो अनाथ बैठ्यो ध्रुम डरिया, पराधी साधे बान। ताके डर हो भाज्यो चाहत, ऊपर ढुकियो सचान।
दुहु भांति दुख भयो आन यह कौन उबारे प्राण। सुमिरत ही अहि डस्यो पारधी कर छुट्यो संधान। सूरदास सर लग्यो सचान ही जय जय कृपा निधान। तो ये पहला पद है जो ब्रजभाषा में सूरदास जी द्वारा रचित है। आइए अब हम इसके शब्दार्थों को थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। वैसे तो मैंने आप लोगों की सुविधा के लिए यहाँ नीचे शब्दार्थ लिख लिया है, लिख दिया है, जिसे आप देखकर भी लिख सकते हैं, पर जब मैं कविता पढ़ाऊंगी तो उसके हिसाब से भी आपको बताती हुई चलूंगी, ठीक है। आप इसे भी लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पर रोक कर रख दिया है जिससे आप इसे देख सकें, ठीक है। इसे लिख लेंगे तो क्या सुविधा होगी, आपको यह पद समझ में बहुत ही आसानी से आ जाएगा, ठीक। आइए अब हम थोड़ा सा इसके शब्दार्थों को भी देख लेते हैं। तो आ अब के, जो ये पहला शब्द है अब के, अब के यानी अब की बार, यानी कि इस बार। राखी लेहूं भगवान, यानी राखी लेहूं भगवान यानी रक्षा कर लो, हे ईश्वर इस बार हमारी रक्षा कर लो। हो अनाथ, अनाथ यानी बेसहारा, ठीक है, बेसहारा। बैठ्यो द्रुम डरिया, द्रुम यानी वृक्ष, और डरिया यानी डाल। पारधी यानी होता है आपका बहेलिया या शिकारी आप कह सकते हो, बहेलिया, ठीक है। साधे बान, बान यानी साधे यानी निशाना, और बान शब्द का अर्थ होता है तीर, ठीक है। आइए हम सबसे पहले इन दो पंक्तियों को समझ लेते हैं। इसके बाद जैसे जैसे हम इसी पहले पद की पंक्तियों को पढ़ते जाएंगे मैं उसका शब्दार्थ आपको बताती चलूंगी ताकि आप आसानी से इस पद को समझ सकें। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम इस पद के संदर्भ को समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, प्रस्तुत पद में बहेलिया और बाज के बीच फंसा कबूतर अपने प्राणों की रक्षा के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता है। यानी इस पद में जो हमें प्रार्थना का भाव दिखलाई देता है वह किसके द्वारा किया गया है? कबूतर के द्वारा, ठीक है। कबूतर जो है वो बहेलिया यानी कि एक तरफ शिकारी और दूसरे तरफ बाज के बीच फंसा हुआ है और ईश्वर से प्रार्थना कर रहा है। ईश्वर के नाम के स्मरण के साथ ही कबूतर के प्राणों की रक्षा हो जाती है। तो ये इस पद का संदर्भ है। आइए अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे। मैं आपको दो दो पंक्तियां करके समझाऊंगी ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके।
तो देखिए, अब के राखी लेहूं भगवान, हो अनाथ बैठियो द्रुम डरिया, पारधी साधे बान। तो प्रस्तुत पद में सूरदास ने एक कबूतर के माध्यम से सगुण भक्ति की महत्ता पर प्रकाश डाला है, यानी सगुण भक्ति जो है उसके महत्व को बतलाया है। कबूतर जो है वो शिकारी और बाज के बीच फंसकर अपने प्राणों की रक्षा के लिए ईश्वर के नाम का स्मरण करते हुए कहता है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि अब के राख ले हूं भगवान, हे भगवान इस बार मेरे प्राणों की रक्षा कर लो। हो अनाथ बैठियो द्रुम डरिया, पारधी साधे बान। मैं, ठीक है, ये जो हो शब्द है ये ब्रज भाषा का शब्द है और ब्रज भाषा में हो का अर्थ होता है मैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ब्रज भाषा में, ब्रज भाषा का जो व्याकरण है उसके हिसाब से हो शब्द का अर्थ होता है मैं। ठीक है, तो मैं अनाथ यानी बेसहारा होकर पेड़ की डाल पर पत्तों के बीच में छिपकर बैठा हूं। पारधी साधे बान, पारधी यानी बहेलिया, जो शिकारी है वो, क्योंकि वो मुझे मारने के लिए तीर साधे हुए हैं। ठीक, आइए आगे की दो पंक्तियां देखते हैं। ताके डर हो भाजियो चाहत, ऊपर ढुकियो सचान, दुहु भांति दुख भयो आन यह, कौन उबारे प्राण। ताके डर, ताके डर यानी उसके डर से, बहेलिए के डर से, भाजियो, भाजियो यानी भागना चाहता हूं, लेकिन ऊपर कौन है? ऊपर जो है वो ढुकियो, ढुकियो ऊपर यानी ऊपर कौन है? सचान। सचान शब्द का अर्थ होता है बाज। नीचे शिकारी है और ऊपर कौन है? बाज है। दुहु भांति यानी दुहु यानी दोनों, दोनों भांति यानी तरह, दोनों तरह से दुख आन पड़ा है। ठीक है, दोनों तरह से दुख आन पड़ा है। कौन उबारे, उबारे यानी बचाएगा, ठीक है, बचाना, कौन बचाएगा या बचाए, हाँ कौन बचाएगा? प्राण, प्राण यानी जीवन। ठीक है, तो देखिए इसमें आगे क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि इस बहेलिए से बचकर मैं भागना चाहता हूँ, ताके डर हो भाजियो चाहत, इस बहेलिए के डर से मैं भागना चाहता हूँ, लेकिन ऊपर बाज पक्षी मेरी टोह में है। ऊपर बाज पक्षी है, ऊपर ढुकियो सचान बाज पक्षी है। इस प्रकार एक ओर बहेलिया निशाना साधे है तो दूसरी ओर बाज मेरा प्राण लेने के लिए व्याकुल है। दुहु भांति दुख भयो, दोनों तरफ से दुख हो गया है, मैं दोनों ओर से मुसीबत में फंसा हूं, कहीं भी कोई राह नहीं दिखता।
ठीक है, कौन उबारे प्राण, तो हे ईश्वर अब मेरे प्राणों की रक्षा कौन करेगा। ठीक है, देखते हैं आगे की दो पंक्तियां। सुमिरत ही अहि डस्यो पारधी, कर छुटियो संधान। ठीक है, सूरदास सर लग्यो सचान ही, जय जय कृपा निधान। सुमिरत ही, सुमिरत ही यानी याद करते ही, याद करते ही, अहि, अहि का अर्थ होता है आपका सांप, अहि यानी, एक सेकंड रुकिए, हम्म, अहि यानी सांप, डस्यो पारधी, पारधी का अर्थ मैंने आपको पहले ही बताया था बहेलिया, कर, कर यानी हाथ, छुटियो संधान, संधान का अर्थ यहाँ पर है तीर। ठीक है, सूरदास सर लगियो सचान ही। ठीक है, सचान का अर्थ आपको बता दिया गया है बाज। ठीक है, जय जय कृपा निधान। तो आइए इसके अर्थ को देखते हैं। ईश्वर का स्मरण करते ही, सुमिरत, सुमिरत यानी स्मरण करना, जैसे ही वह जो कबूतर है वह ईश्वर को स्मरण करता है, करते ही, करने भर की देर थी कि ईश्वर करने की देर थी कि पेड़ के खोह से, ठीक है, एक सांप निकला और देखते ही देखते उसने बहेलिए के पांव में डस लिया। अहि डस्यो पारधी। <clears throat> ठीक है, और बहेलियों को, बहेलियों के डसते ही क्या हुआ, जैसे ही वह सांप जो है वो बहेलिए को डस लेता है, डसते ही क्या हुआ, बहेलिया जो है वह जमीन पर गिर गया। और फिर क्या होता है, कर छुटियो संधान, उसके हाथ से तीर छूट गया। और फिर क्या हुआ, सूरदास सर लाग्यो सचान ही, वह तीर सीधे जाकर बाज को लगा, जिससे बाज भी मर गया। अतः बेचारे कबूतर की जान बच गई। ठीक है, <clears throat> सूरदास कहते हैं कि जिसकी रक्षा कोई नहीं करता उसकी रक्षा के लिए ईश्वर स्वयं आ जाते हैं। तो ये बात बताया गया है कि जिसकी रक्षा कोई नहीं करता है उसकी रक्षा के लिए ईश्वर स्वयं आते हैं। ठीक है, तो या फिर उसकी मदद करते हैं। इस पद के माध्यम से सूरदास स्पष्ट करते हैं कि ईश्वर के नाम का स्मरण मात्र करने से सांसारिक माया जाल और निर्गुण योग साधना के बाधाओं से मुक्ति मिलती है, ईश्वर की सरस भक्ति प्राप्त होती है। मुख्य तौर पर यहाँ बतलाया गया है कि ईश्वर के स्मरण करने से भक्ति की प्राप्ति होती है, यानी कि नाम स्मरण के महत्व को बतलाया गया है कबूतर, बाज और बहेलिए के माध्यम से। ठीक है, आइए हम दूसरे पद को समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दूसरा पद जो है, हाड़ी मन हरि विमुखन को संग। ठीक, आइए हम इनको देखते हैं।
इसमें सबसे पहले हम संदर्भ को समझने का प्रयास करते हैं। जैसे जैसे मैं आपको पद की पंक्तियां बताती चलूंगी वैसे वैसे मैं अर्थ भी बताती चलूंगी। हालांकि मैंने यहाँ पर आप लोगों की सुविधा के लिए ये देखिए शब्दार्थ लिख दिया है, जिससे आप जो है वो लिख सकते हैं और समझ भी सकते हैं। ठीक है, तो आप इसे लिख लें, मैंने इसे वीडियो को रोक कर आप इसे लिख लें। ठीक है, आइए अब हम संदर्भ को समझने का प्रयास करते हैं। सूरदास कहते हैं कि दुष्ट लोगों की संगति से ईश्वर के भजन में बाधा उत्पन्न होती है। उन्हें कितना भी समझाया जाए लेकिन वे अपनी दुष्टता छोड़ते नहीं है। यानी मुख्य रूप से संगति के महत्व पर प्रकाश डाला गया है कि यदि हम दुष्ट व्यक्ति के साथ संगति करते हैं तो हमारा जो कार्य है, हमारी जो भजन है, उसमें बाधा उत्पन्न होती है। और वैसे दुष्ट व्यक्ति को आप चाहे कितना भी समझा ले, उससे वे जो है अपनी दुष्टता को छोड़ते नहीं है, उनमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं आता है। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें ऐसे लोगों की संगति को छोड़ना चाहिए। आइए अब हम व्याख्या को देखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले छाड़ी मन हरि विमुखन को संग। छाड़ी, छाड़ी यानी छोड़ना, इसको कह रहे हैं, मन को संबोधित कर रहे हैं। हरि विमुखन, विमुखन यानी विरोधी, ठीक है। संग का अर्थ है साथ। जाके संग यानी जिसके संग, जिसके संग या जिसके साथ। कुबुद्धि, कुबुद्धि यानी बुरी बुद्धि, जिसके संग जो है वो बुरी बुद्धि उपजती है, ठीक है, बुरी बुद्धि उपजती है, उपजे यानी उत्पन्न होती है। मैं यहाँ लिख देती हूँ, उत्पन्न होती है। परत यानी पड़ता है, भजन में भंग, भंग यानी बाधा, ठीक है, बाधा, ठीक। ये मैंने अर्थ बतलाया शब्दों का। अब देखिए, कवि कहते हैं कि हमें दुष्ट लोगों की संगति को छोड़ देना चाहिए। छाड़ी मन हरि विमुखन को संग, हमें दुष्ट लोगों का संग छोड़ देना चाहिए जो लोग ईश्वर की भक्ति से विमुख रहते हैं। हमें वैसे दुष्ट व्यक्ति के का संग का साथ छोड़ देना चाहिए जो ईश्वर की भक्ति से विमुख रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी संगति करने से मन में कुबुद्धि अर्थात अज्ञानता का जन्म होता है। जाके संग कुबुद्धि उपजे, इसके साथ रहने पर अज्ञानता का जन्म होता है। परत भजन में भंग, और ईश्वर की भक्ति में बाधा उत्पन्न होती है। ठीक, आगे की दो पंक्तियां देखते हैं, चार पंक्तियां हैं, आइए देख लेते हैं।
काम क्रोध मद मोह, मद लोभ मोह में निस दिन रहत उमंग। ठीक है, अगर आप वैसे लोगों के संग दोस्ती करेंगे तो क्या होगा, उनके साथ रहेंगे तो क्या होगा, आपको जो अज्ञानता है, काम क्रोध लोभ मद मोह, इसमें आपको निस दिन, निस दिन यानी हर दिन, प्रत्येक दिन आपको उमंग, उमंग यानी खुशी दिखाई पड़ेगी, आनंद मिलेगा। यानी बुरे कर्मों में, अज्ञानता में आपको क्या होगा, आनंद प्रतीत होगा। कहाँ भयो पय पान कराए, ठीक है, विष नहीं तपत भुजंग। कागही कहाँ कपूर खवाए, कागही, कागही यानी कौए, ठीक है, कौए कहाँ कपूर खवाए, स्वान, स्वान, ठीक है, नहवाए, स्वान यानी आपका, आप कह सकते हो कुत्ता, ठीक है, स्वान यानी कुत्ता। नहवाए गंग, गंग यानी यहाँ पर गंगा नदी को कहा जा रहा है। खर यानी खर को कहाँ, खर यानी गधा, खर को कहाँ अरगजा, अरगजा यानी चंदन, लेपन, मरकत यानी बंदर, भूषण, भूषण यानी आभूषण, गहना, अंग, ठीक है। तो आइए हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए क्या क्या कहा जा रहा है कि ऐसे लोग यानी कि जो दुष्ट प्रकृति, दुष्ट स्वभाव के लोग हैं, उनके साथ रहने पे क्या होगा, ऐसे लोग हमेशा काम, क्रोध, मद, मोह जैसे जो भौतिक तत्वों में लीन रहते हैं और उन्हें क्या होता है, उसी में आनंद मिलता है, खुशी मिलती है। तो ऐसे लोगों को ईश्वर और भक्ति का ज्ञान देकर कोई लाभ नहीं है, ठीक। तो इसी बात को ये बात बता रहे हैं इस पंक्ति में कि कहाँ भयो पान कराए विष नहीं तपत भुजंग। आप उनको ज्ञान और भक्ति का जो अमृत है उसको आप पान भी करवाइएगा, पिलाइएगा, तब भी कुछ नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि जो भुजंग होता है, सांप, ठीक है, आप उसको कितना भी दूध पिला दो, वो अपना जो विष है उसको त्यागता नहीं है। तो इसी बात को कवि ने बतलाया है कि उन्हें ईश्वर और भक्ति का ज्ञान देकर कोई लाभ नहीं है, क्योंकि उनमें किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आता है। और इसी बात को कवि ने क्या किया है, विभिन्न उदाहरणों के द्वारा अपनी बात को बतलाया है, स्पष्ट किया है। तो वो क्या कहते हैं, सबसे पहले वो हमें बतलाते हैं कि जो सांप है, ठीक है, सांप को आप चाहे जितना भी दूध पिलाएं जाए वह विष क्या है, विष को नहीं त्यागता है। इसी प्रकार जो कौआ है, ठीक है, कौआ को आप कपूर खिलाइए, ठीक है, तो भी वो जो है वो गंदगी खाना नहीं छोड़ता है। यानी आप चाहे उसे कितनी भी अच्छी चीज खिला दीजिए, वो क्या करेगा, जो कचरा है, सड़ी गली चीजें हैं, उसे ही खाएगा।
इसी तरीके से आप कुत्ते को गंगा के पावन जल में स्नान कराइए, ठीक है, तो भी वो गंदगी जो है, गंदगी का त्याग नहीं करता है। गधे की जगह के प्रति उसका मोह, गंदे जगह के प्रति जो कुत्ता है उसको गंदे जगह के प्रति जो है बहुत ज्यादा मोह रहता है। जहाँ गंदगी होगी वहां पर वह अवश्य जाएगा, ठीक है, बना रहता है। इसी तरह गधा जो है वो गधा को आप कितना भी चंदन का लेप कर दीजिए, बंदर को आप क्या कीजिए, आभूषण पहना दीजिए, उसके लिए उसका कोई महत्व नहीं है, वह उसे तोड़कर फेंक देगा। ठीक, तो यहाँ पर इन उदाहरणों के माध्यम से कवि ने हमें क्या बतलाया, हमें यही बतलाया है कि आप दुष्ट व्यक्ति को कितना भी ज्ञान दे दीजिए, उन्हें कितना भी सही बात समझा दीजिए, उन्हें वह बातें समझ में नहीं आती है, उन्हें वह बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे फिर वो बताते हैं कि पाहन पतित बान नहीं भेदत, रीतो करत निसंग। सूरदास खलकारी कामरी, चढ़े न दूजो रंग। ठीक है, तो क्या बता रहे हैं, पाहन, पाहन यानी पत्थर, ठीक है, और पतित का अर्थ है पापी। बान नहीं भेदत, रीतो करत निसंग। रीतो, रीतो यानी यहाँ पर होता है खाली, और निसंग का अर्थ होता है तरकश। तरकश समझते हैं आप लोग क्या होता है? तरकश उसे कहते हैं जिसमें हम बाण रखते हैं, ठीक है। ऐसा आप देखे होंगे, एक रहता है उसके अंदर तीर भरा रहता है, इसको, इस चीज को हम लोग तरकश कहते हैं, ठीक है। सूरदास हल, हल यानी दुष्ट, ठीक है, हल शब्द का अर्थ होता है, हल यानी दुष्ट। कारी कामरी, कारी यानी काला, ठीक है, और कामरी का अर्थ होता है कंबल। चढ़े न दूजो, दूजो यानी दूसरा रंग, ठीक। तो देखिए यहाँ पर मैंने शब्दों का अर्थ लिख दिया है, लेकिन आपकी सुविधा के लिए, आपको और अच्छे से समझ में आ जाए इसके लिए मैंने यहाँ पर भी देखिए शब्दों के अर्थ दिए हुए हैं, ठीक है, तो आप इसे भी कर सकते हैं। आइए अब हम इन पंक्तियों का अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए सूरदास कहते हैं कि पापियों का जो हृदय होता है वो पत्थर के समान कठोर होता है, ठीक है। पाहन पतित बान नहीं भेदत, क्या बता रहे हैं कि जो पापियों का हृदय होता है वो पत्थर के समान कठोर होता है, और पत्थर पर चाहे जितना भी तीर चलाया जाए उसको भेदा, ठीक है, यहाँ पे बेदा नहीं होगा, ह होगा, ठीक है, उसको को भेदा नहीं जा सकता। ठीक है, चाहे तीर से भरा तरकश ही खाली क्यों ना हो जाए, आपके तीर तरकश में चाहे कितना भी तीर है, आपके तरकश में चाहे आपने कितना भी तीर भर के रखा हुआ है, लेकिन आप पत्थर पर कितना भी तीर चलाइए आप उसको भेद नहीं सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जो पापी व्यक्ति होता है उसका हृदय एकदम पत्थर के समान कठोर होता है, आप चाहे कितना भी प्रयास कर ले आप उसको भेद नहीं सकते हैं, यानी उसको आप पिघला नहीं सकते हैं। तो इसी तरह जो पापियों का हृदय होता है, पापियों के हृदय को समस्त मानवीय भावनाओं के द्वारा भी बदला नहीं जा सकता। सूरदास कहते हैं कि ऐसे जो दुष्ट लोग हैं, सूरदास खल कारी कामरी, ठीक है, कह रहे हैं कि जो ऐसे जो दुष्ट लोग होते हैं वो काले रंग की कंबल की तरह होते हैं। काली कामरी यानी काला कंबल, काले कंबल की तरह होते हैं, जिस पर कोई भी चढ़े न दूजो रंग, जिस पर किसी भी प्रकार का प्रेम, श्रद्धा और भक्ति का कोई दूसरा रंग चढ़ाया नहीं जा सकता। तो हम ऐसे में क्या कर सकते हैं, इस प्रकार के दुष्ट व्यक्ति से दूर रहने का प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप उन्हें परिवर्तन करना चाहेंगे, उनके हृदय को बदलना चाहेंगे तो आप बदल नहीं सकते हैं। तो बेहतर है कि हम इस तरह के जो दुष्ट व्यक्ति हैं, जिनके कारण हमारे कार्यों में, हमारी भक्ति में बाधा उत्पन्न हो, उनसे हम दूर रहें। ठीक है, आइए अब हम आगे के पदों को देखते हैं, जो कि इस पाठ का आखिरी पद है, जसुदा मदन गोपाल सुआवे। तो ये जो पद है यह मुख्य रूप से एक वात्सल्य भाव का पद है। ठीक है, थोड़ा वात्सल्य है और थोड़ा हमें इसमें भक्ति भी दिखलाई पड़ेगी। ठीक है, तो देखिए इसे भी मैं पंक्ति के साथ ही समझाऊंगी। यहाँ पर मैंने इसका शब्दार्थ लिख दिया है, आप लोग इस शब्दार्थ को अवश्य लिख ले, क्योंकि यह जो पद है वो थोड़ा सा आगे की दो पदों के मुकाबले थोड़ा सा कठिन है। ठीक, तो इसे हम थोड़ा अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। इसे आप अवश्य लिख लें, अन्यथा आपको पद को समझने में बहुत कठिनाई उत्पन्न होगी। तो सबसे पहले संदर्भ देखते हैं। किसी भी पद के अंदर संदर्भ, प्रसंग, संदर्भ, व्याख्या और विशेष, चार भाग होते हैं। तो इसमें से हम जो है वो संदर्भ और व्याख्या को देख रहे हैं। ठीक है, देखिए प्रस्तुत पद में माता जशोदा, ठीक है, बाल कृष्ण को सुलाने का उपक्रम, उपक्रम यानी कार्य, ठीक है, करती हैं। बाल कृष्ण के सुप्तावस्था यानी जो सोने की अवस्था है, सुप्तावस्था यानी सोने की अवस्था, ठीक है, तो सुप्तावस्था की मनोरम यानी मन को हरने वाली जो बहुत ही सुंदर छवि है वो अत्यंत कैसी प्रतीत हो रही है, सुंदर प्रतीत हो रही है। ठीक है, जिससे ब्रह्मा और शिव भी भ्रमित हो जाते हैं। जब बालकृष्ण सो रहे हैं तो उस छवि, जो मनोरम छवि है, उस मनोरम छवि को देखकर ब्रह्मा और शिव भी भ्रमित हो जाते हैं। आइए हम इस पंक्ति के शब्दार्थ को समझने का प्रयास करते हैं क्योंकि यह थोड़ा सा कठिन है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या कहा गया है, जसुदा मदन गोपाल सोलाबे, सोलाबे यानी सुलाती हैं, ठीक है। जशोदा तो आप जानते हैं, यशोदा मैया को कहते हैं, मदन गोपाल यानी बाल श्री कृष्ण, और सुलाती हैं, सोलाबे यानी सुलाती हैं, सुलाती हैं, ठीक है। देखी यानी देखकर, शयन, शयन यानी सोना, गति त्रिभुवन, त्रिभुवन यानी तीनों लोक, त्रिभुवन कपे, कपे यानी कांपता है, ठीक है, कांपता है। ईश, ईश यानी शिव, ईश शब्द का अर्थ है शिव, ठीक है। बिरंची, बिरंची भरमावे, बिरंची यानी ब्रह्मा, ठीक है। मैं यहाँ लिख देती हूँ, समझने में आसानी। ब्रह्मा भरमा वे होगा, ठीक है, भरमावे। आइए इस पद को हम लोग समझने का प्रयास, इन दो पंक्तियों को हम समझने का प्रयास करते हैं। प्रस्तुत पद में सूरदास ने बाल श्री कृष्ण के सोने के दृश्य का बड़ा ही सुंदर और मनोरम वर्णन किया। यानी जो बाल श्री कृष्ण है, छोटे से श्री कृष्ण है, वो सो रहे हैं और उसी दृश्य का वर्णन किया गया है। माता यशोदा बाल कृष्ण को बड़े ही प्रेम और लाड़ के साथ सुलाती हैं, है ना पंक्ति कि जशोदा मदन गोपाल सुलाबे, बड़े ही प्रेम के साथ सुलाती हैं। और उनको सोता हुआ देखकर भगवान शिव डरकर कांपने लगते हैं। और जगत के सृष्टा यानी जगत के जो निर्माता हैं ब्रह्मा भ्रम में पड़ जाते हैं, ठीक है। ये जो पंक्ति है कि देख ही, ये वाली सेकंड वाली हमारी पंक्ति कि देख ही शयन गति त्रिभुवन कपे ईस बिरंची भरमावे, उनको सोता हुआ देखकर जो है वो शिव भी कांपने लगते हैं और जो ब्रह्मा है वो भी भ्रम में पड़ जाते हैं। क्यों भ्रम में पड़ जाते हैं? ऐसा क्या हो गया कि सोते हुए देखकर भ्रम में पड़ जाते हैं? क्योंकि उन्हें लगता है कि यदि जगत के पालनकर्ता सो गए तो संसार की गति रुक जाएगी। लेकिन वास्तव में ये क्या है? ये तो भगवान की लीला है और लीला इतनी मनोरम है कि ब्रह्मा भी और शिव भी जो है वो बिना आकर्षित हुए नहीं रह पाते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर क्यों भगवान को सोते हुए देखकर कहा गया है कि तीनों लोक शिव और ब्रह्मा जो है वो कांपने लगते हैं, भ्रम में पड़ गए हैं। ऐसा क्या है? वास्तव में तो ये एक लीला है और उसे देखकर वो सोचते हैं कि अगर भगवान सो जाएंगे तो इस संसार की गति रुक जाएगी, इसलिए वे भी भ्रम में पड़ गए हैं, ठीक है। आइए आगे की दो पंक्तियां देखते हैं।
ठीक है, देखिए, असित अरुण सित आलस लोचन उभय पलक परियावे, जनु रवि गल संकुचित कमल जुग निसी अली उड़न न पावे। ठीक है, तो इसमें क्या कहा गया है, इसमें आपको असित, असित यानी आप कह सकते हो दुष्ट या बुरा कह सकते हैं हम लोग। अली, अली शब्द का अर्थ होता है यहाँ पर देखिए, ये असित अरुण सित आलस लोचन, लोचन यानी नेत्र, नेत्र, उभय पलक परियावे, जनु रवि गल संकुचित कमल जुग निसी अली उड़न न पावे। इस ये जो दो पंक्ति है ये आपको थोड़ा धैर्य के साथ समझने का प्रयास करना होगा, क्योंकि इसमें जो अर्थ है वो थोड़ा सा रहस्यात्मक है। तो देखिए, सोते हुए श्री कृष्ण की अध खुली और अलसाई आंखें बहुत ही, आलस कहा गया है ना, आलस, ठीक है, आलस, जो अलसाई आंखें हैं और लोचन यानी नेत्र, वो बहुत ही सुंदर दृश्य प्रस्तुत करती हैं। सफेद आंख के मध्य स्थित काली पुतलियां ऐसी प्रतीत होती हैं जैसे वे बाहर आना चाहती हैं, उभय पलक परियावे, बाहर आना चाहती हैं, लेकिन उनकी आलस के कारण आंखें बंद हो जाती हैं और बंद आंखें लाल कमल की तरह दिखाई देती हैं। ये वाली पंक्ति है ना कि जनु रवि गल संकुचित कमल जुग निसी अली उड़न न पावे, ठीक, कमल की तरह दिखाई देती है। इस दृश्य को देखकर ऐसा लगता है कि मानो सूर्य के डूब जाने से कमल की पंखुड़ियां संकुचित हो गई हैं। भगवान के ये जो नेत्र है, ठीक है, मेरे नहीं, भगवान के जो नेत्र हैं उनके सुंदर दृश्य का वर्णन किया गया है कि उनके जो नेत्र हैं वो कमल की पंखुड़ियों के समान है और उनके आंख को बंद कर लेने पर किस तरह का प्रतीत हो रहा है वो बताया गया है। ठीक है, तो क्या हो गया है कि संकुचित हो गई हैं और कमल के पराग का रस पीने आया भौरा उन पंखुड़ियों में कैद हो गया है। यानी कि काली पंक्तियों को, जो पुतलियां हैं, काली पुतलियां हैं, उसको भौरों से तुलना की गई है और कहा गया है कि वो उसमें कैद हो गया है और उड़ नहीं पा रहा। ठीक, आगे की पंक्तियां देखते हैं। श्वास उदर उर सत्ती यो मानो दुग्ध सिंधु छवि पावे, नाभि सरोज प्रगट पद्मासन उतरी नाल पछतावे। श्वास, श्वास का अर्थ आपको पता ही है, श्वास का चलना। तो बाल श्री कृष्ण जो है सुप्तावस्था में जब श्वास लेते हैं, ठीक है, श्वास यानी कि सांस, ठीक है, उदर यानी पेट, ठीक है, उर्सती, उर्सती का अर्थ होता है हृदय। ठीक है, जब उनका सुंदर पेट इस तरह हिलता है, जब वो सुप्त अवस्था में है, सो रहे हैं, श्वास ले रहे हैं, तो उनका पेट हिलता है। तो जब वो पेट हिलता है तो कैसा प्रतीत होता है? मानो श्वेत दुग्ध का सादर सागर बह रहा हो। ये वाली पंक्ति देखिए, दुग्ध सिंधु छवि पावे, ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो श्वेत दुग्ध, दुग्ध यानी दूध का सागर बह रहा हो। ठीक है, बाल कृष्ण की नाभि कमल के समान दिखाई दे रही है। ये वाली इस पंक्ति में आप देख सकते हैं, नाभि सरोज प्रगट पद्मासन उतरी नाल पछतावे। यहाँ पर कहा गया है कि उनका जो नाभि है वो कमल के समान दिखाई दे रहा है और कृष्ण को सोता हुआ देखकर ब्रह्मा अपने कमल रूपी पद्मासन यानी कमल रूपी, ठीक है, ध्यान रखिएगा पद्मासन शब्द का अर्थ है कमल रूपी आसन, ठीक है, ये क्या कर रहे हैं, उतर आए हैं। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर कह सकते हैं लेकिन उनके उदर को ही वो कमल के रूप में देखकर उन्हें पछतावा होता है। आपको पता होगा कि भगवान की नाभि से एक कमल निकला हुआ है और उसी कमल पर, वही जो पद्मासन है उस पद्मासन पर भगवान ब्रह्मा विराजते हैं। ठीक है, तो उसी को कह रहे हैं कि वे उदर को ही कमल के रूप में देखकर पछताते हैं, क्योंकि क्यों क्यों वे जो है वो पद्मासन से उतर आए? वास्तव में तो वो कमल नहीं है बल्कि क्या है, कृष्ण का उदर है, उदर है यानी पेट है। अतः ब्रह्मा कुछ समय और कृष्ण का साहचर्य पाने से चूक गए, इसी बात का उन्हें पछतावा हो रहा है। ठीक, फिर से बताती हूँ, इसमें बताया गया है कि जब श्री कृष्ण, बाल श्री कृष्ण जब श्वास लेते हैं तो उनका पेट हिलता है, और जब उनका पेट यानी कि उदर जब हिलता है तो ऐसा लगता है कि मानो दुग्ध की धारा बह रही हो। और इसे देखकर जो उनका नाभि है, ठीक है, नाभि को यहाँ पर कमल बतलाया गया है, तो वो सोचते हैं कि ये कोई कमल है। ब्रह्मा जी जो है वो सोचते हैं कोई कमल है, उतर आते हैं। जब उतरने लगते हैं तो देखते हैं कि वो तो नाभि से ही कमल निकला हुआ है। तो वो पछताते हैं कि वो क्यों उतर आए, और थोड़े देर के लिए वो कृष्ण के साहचर्य से यानी कृष्ण के साथ से चूक जाते हैं। ठीक, आगे की पंक्तियां देखते हैं जो कि अंतिम दो पंक्तियां हैं कि कर सिर तर करी श्याम मनोहर अलक अधिक स्वभावे, सूरदास मानी, मानो होगा यहाँ पर, सूरदास मानो प्रगन्नपति प्रभु ऊपर फन पावे। प्रगन्नपति का अर्थ होता है आपका शेष नाग, ठीक है, शेष नाग, प्रभु ऊपर फन छाबे, छाबे का अर्थ है यहाँ पर शोभायमान, शोभायमान।
मान। ठीक है, तो कर, कर यानी हाथ, ठीक है, सिर तर करी, बाल कृष्ण अपने एक हाथ को सिर के नीचे दबाकर सोए हैं, जिससे क्या है, मनोहर अलक अधिक स्वभाव। अलक शब्द का अर्थ होता है केश या लट, ठीक है, जिससे उनके सुंदर बालों की लटें उनके मुखमंडल के चारों ओर इस तरह छा गई है, जिससे क्या लगता है, मानो ये वाली पंक्ति है, सूरदास मानो प्रगन्न पति प्रभु ऊपर फन चावे छावे। उसे देखकर ऐसा लगता है मानो शेष नाग फन फैलाकर उनके चेहरे को छाया प्रदान कर रहा हो या कर रहे हो। तो देखिए इस पंक्ति को मैं फिर से समझाने का प्रयास करती हूँ आपको, जो दो अंतिम पंक्ति है कि कर सिर तर कर श्याम मनोहर अलक अधिक स्वभावे, कि जो बाल कृष्ण है उन्होंने अपना एक हाथ सिर के नीचे दबाकर सोए हैं, जिससे क्या है उनकी जो लटें हैं वो उनके मुख के चारों ओर छा गई हैं, और उसे देखकर वो जो लटें हैं जो उनके मुख पर छा गई हैं उसे देखकर ऐसा लगता है कि जो प्रगन्न पति है यानी जो शेष नाग है वो उन्होंने क्या किया है, अपने फन को फैलाकर प्रभु को छाया प्रदान किया हो। ठीक है, तो ये आपका इस पाठ में जो तीन पद आए हुए हैं उन तीन पदों की व्याख्या है और इसे मैंने समझाया है। आशा है आपको जरूर समझ में आई होगी। इसके आगे वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ में जो आए हुए प्रश्न उत्तर है उसे देखेंगे। ठीक है, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे जरूर तो इसे जरूर लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।